नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी अपने घर या ऑफिस के लिए सही पत्थर के चुनाव नहीं कर पा रहे हैं तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kota stone vs granite के। जी हाँ साथियों, अगर आप भी अपने घर ऑफिस के लिए, फ्लोरिंग के लिए या किसी भी वर्क के लिए कोई पत्थर डिसाइड करने वाले हैं, आज की वीडियो डेफिनेटली आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Kota stone और granite में जो अंतर होते हैं वे देखेंगे, इन दोनों के रेट क्या होता है, दोनों के लाइफ क्या है, दोनों के फिटिंग करने के चार्ज क्या है, दोनों के फ़ायदे और नुकसान क्या है। तो Kota stone और granite से रिलेटेड जो भी सवाल हो सकते हैं उन सभी सवालों के जवाब आज की वीडियो में मैं बताने की कोशिश करूंगा। तो उम्मीद करता हूं पूरी जानकारी के लिए आप मेरे साथ वीडियो में अंत तक जरूर बने रहेंगे। साथियों, घर मकान से रिलेटेड जो भी वर्क किए जाते हैं उसका प्रैक्टिकली वीडियो मैं अपने चैनल के माध्यम से लाता रहता हूं। तो अगर आप ऐसी जानकारी रखने में इंटरेस्टेड है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं सबसे पहले कॉस्ट की, यानी कि दोनों ही पत्थर की रेट क्या रहने वाली है मार्केट में अगर हम इस टाइम कुछ परचेज करने जाते हैं दोनों पत्थर में से कोई सा भी। तो सबसे पहले बात करते हैं Kota stone की। तो जो Kota stone होता है उसका रेट बीस तीस रुपये से ये शुरू हो जाता है और पचास साठ रुपये पर स्क्वायर फीट तक अच्छे क्वालिटी का Kota stone मिल जाता है। रंग की बात करें तो Kota stone में बहुत सारे रंग आते हैं, जैसे इसमें ब्लैक आ जाते हैं, ब्लू आ जाता है, ग्रीन आता है और भूरे रंग का आता है और इस प्रकार से एक आध कलर इसमें और आ जाते हैं। अब अगर बात करें granite की रेट की, तो granite का जो रेट है वह साठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से यह चालू हो जाता है और लगभग दो सौ से ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट तक जो इसका रेट है अच्छे क्वालिटी का granite का वे रहने वाला है। इसमें बहुत सारे डिज़ाइन हमारे को मिल जाता है granite में, बहुत सारे कलर होते हैं, बहुत सारे टेक्सचर वाले granite होते हैं और इसी के आधार पे इसका जो रेट है वे तय होता है। वैसे इससे ऊपर भी रेट होता है, लेकिन 200 से ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट तक अच्छी क्वालिटी का जो granite होता है वे हमारे को मिल जाता है। अब अगर फिटिंग की बात करें कि फिटिंग करने के क्या चार्जेस रहने वाले हैं, तो जैसा कि Kota stone एक तो सस्ता होता है, हम अगर उसको परचेज़ करते हैं तो भी, और इसको फिटिंग करने का भी चार्ज कम होता है। Kota stone की फिटिंग करने का चार्ज 20 से 25 रुपये पर स्क्वायर फीट तक होता है। वहीं अगर granite की बात करें तो ये 30 रुपये से 50 रुपये पर स्क्वायर फीट तक जो नॉर्मल फिटिंग होते हैं वे होता है। इसके साथ ही अगर हम कहीं पे मॉडलिंग बना के लगाते हैं या कोई डिज़ाइन बनाते हैं granite में, तो इसका जो रेट है ये और भी बढ़ जाता है। अब यूज की बात करें कहाँ कहाँ पर इसका यूज किया जाता है, तो खासकर बाहरी और अंदरी जो हमारा जो वर्क होता है, यानी हमारे इंडोर और आउटडोर में, तो Kota stone इन दोनों जगहों पर ही यूज किया जाता है। और granite की बात करें तो ये भी हालांकि दोनों जगह पे यूज किया जाता है, लेकिन ख़ास तौर पर granite का यूज जो घरों में किया जाता है वे हमारे स्टेयर्स यानी सीढ़ियों पे, किचन टॉप पे या हमारे फ्लोरिंग में इसका जो यूज है granite का ये किया जाता है। जो granite है इसमें पॉलिश की ज़रूरत नहीं होता है, ये पहले से ही पॉलिश किया हुआ होता है, तो इसमें हमारे पॉलिश का जो खर्चा है वे बच जाता है। वही अगर Kota stone की बात करें तो Kota stone में हमारे को पॉलिश करने की ज़रूरत पड़ती है।
अगर रंग की बात करें यानी कलर की किसमें हमारे को ऑप्शन ज़्यादा मिलते हैं तो granite में ऑब्वियसली हमारे को ज़्यादा ऑप्शन मिलते हैं, ज़्यादा कलर मिलते हैं, ज़्यादा फिनिशिंग मिलते हैं। इसके मुकाबले Kota stone में हमारे को गिने चुने कलर मिलते हैं, ज़्यादा डिजाइन इसमें हमारे को नहीं मिल पाते हैं। अब अगर लाइफ की बात करें तो दोनों ही पत्थर की लाइफ वैसे तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन एक अनुमानित लाइफ की अगर बात करें तो Kota stone 50 से 60 सालों तक अगर सही से फिटिंग हुआ है तो ये चल जाता है। इसी प्रकार अगर granite की लाइफ की बात करें तो ये लगभग 100 साल तक इसकी लाइफ मानी जाती है, लेकिन इतने दिनों से पहले अगर सही से फिटिंग नहीं हुआ है तो ये ख़राब होने लग जाएगा। जब हम इसको लगवा रहे हो उस समय इसकी जो फिटिंग है वह सही तरीके से किया हुआ हो तो अगर एक बार सही से लग जाने के बाद 40-50 सालों तक कहीं नहीं जाता है, लेकिन अगर सही से नहीं लगा हो तो हमारे को हो सकता है 10 साल, 15 साल या 20 साल में इसको रिपेयर करवाने की ज़रूरत पड़ सके। अब अगर बात करें इन दोनों ही पत्थर में सुंदर कौन सा होता है यानी कि खूबसूरत कौन सा होता है और हमारे घर में कौन सा लगाना चाहिए, तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है आप अपने घर में कैसा आप पत्थर लगवाना चाहते हैं, आपके बजट क्या है, आपके एरिया में अवेलेबल क्या है और आप कैसा जो लुक है वे अपने घर में लगाना पसंद करते हैं। अगर बात करें Kota stone की तो अगर Kota stone लगाते हैं और उसमें भी अगर आप दाना वगैरह फिल करवाते हैं तो अच्छा डिज़ाइन बना सकते हैं। और Kota stone एक आपको नेचुरल लुक जो है वे आपको हमेशा ही आपको इसमें अलग दिखता रहेगा। अगर बात करें granite की तो ये हालांकि Kota stone से ज़्यादा चमकदार होता है और ज़्यादा ये फिसलन भरा भी होता है, तो आप Kota stone के मुकाबले आप चाहे तो granite भी लगा सकते हैं। रख रखाव की बात करें तो Kota stone की रख रखाव थोड़ा आसान होता है, वही granite की बात करें तो इसकी चमक बनाए रखने के लिए इसकी रख रखाव, इसकी साफ़ सफाई हमारे इसकी साफ़ सफाई भी हमारे को थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है। तो साथियों, Kota stone vs granite से रिलेटेड जो भी सवाल हो सकते हैं उन सभी सवालों के जवाब आज की वीडियो में मैंने बता दिए हैं। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद रहा होगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में जो कि ऐसे ही घर मकान से रिलेटेड होगा। वीडियो में मेरे साथ यहाँ तक बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद।